Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज हम छोटू शॉर्ट करने वाले हैं ऑफ द चैप्टर electrochemistry. पूरे चैप्टर को 15 मिनट में हम लोग कवर कर देंगे और सब कुछ कवर करने वाले हैं जो भी इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, और इससे आपको एक चैप्टर का ओवर आइडिया हो जाएगा, एक समरी सी है, है ना, क्या होने वाला है। और अगर आप JEE या NEET के स्टूडेंट हो, बहुत डिटेल में आप Chemistry पढ़ना चाहते हो, तो आपको धैरव अकेडमी हमारा YouTube Channel है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस लेक्चर में मैंने बहुत बढ़िया नोट्स, अ, अपलोड नोट्स यूज़ किए हैं, वो आपको मिल जाएंगे Telegram Channel जो कि Bharat Panchal sir के नाम से। बहुत सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में, सारे फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, आप उनको चेकआउट कर सकते हो, बहुत यूजफुल होंगे आपके लिए। तो और बीच में कुछ क्वेश्चन पूछे, मैं एक्सपेक्ट करूंगा आप उनके आंसर कर दोगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Electrochemistry हम लोग किसे कहते हैं? सिंपल सी बात, it is that branch of chemistry that deals with the interconversion of electrical energy chemical energy. देखिए होता क्या है, रिडॉक्स रिएक्शन होती है। रिडॉक्स रिएक्शन समझते हो ना, loss of electron gain of electron, जिसमें रिडक्शन होगा ऑक्सीडेशन होगा, तो उससे हम बिजली बनाएंगे और उस बिजली का हम यूज करेंगे कुछ नॉन स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन को करवाने में। रिडॉक्स रिएक्शन स्पॉन्टेनियस से बिजली बनाएंगे, जो स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन है, ऐसी रिडॉक्स रिएक्शन जो अपने आप हो सकती है, और उस बिजली का कहीं ना कहीं यूज करेंगे। या फिर बहुत सिंपल वर्ड्स में इसकी डेफिनेशन क्या होगी, ये Chemistry की वो ब्रांच है जिसमें हम बात करेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी, केमिकल एनर्जी क्या होती है, कैसे हम उनको इंटरकन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं सेल। सेल क्या होता है, एक छोटा सा डिवाइस होता है जो एनर्जी की एक फॉर्म को कन्वर्ट कर देता है एनर्जी की दूसरी फॉर्म में। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, हमारे पास है इलेक्ट्रोलिटिक सेल। इलेक्ट्रोलिटिक सेल क्या होता है बेटा, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में बदलता है, और इसके अंदर नॉन स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन होती है। इसका शॉर्टकट होता है पैनिक। पैनिक का मतलब होता है positive is anode, negative is cathode. जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है इलेक्ट्रोलिटिक सेल में उसे आप लोग क्या बोलते हो, एनोड बोलते हो, एंड जो नेगेटिव टर्मिनल होता है उसे आप लोग कैथोड बोलते हो। दूसरी जगह हमारे पास इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है जिसमें हम क्या करेंगे, केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल बनाएंगे और केमिकल से इलेक्ट्रिकल बनाते हैं, और यहाँ पर स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन होती है। स्पॉन्टेनियस मतलब जो अपने आप हो सकती है, जैसे कि एक पहाड़ी है, एक पहाड़ी से हम इस बॉल को पुश करते हैं तो ये अपने आप नीचे आ जाएगी, तो ये हमारे पास एक स्पॉन्टेनियस चेंज है। और अगर मैं इससे पहाड़ी के नीचे से इसको ऊपर पुश करना चाहूँ तो ये नहीं होगा, है ना, कॉन्टिन्यूस एफर्ट लगाने पड़ेंगे, अपने आप होने वाला चेंज नहीं है। तो इस तरह के चेंज को हम लोग नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कह देते हैं। आगे बढ़ते हैं तो इसका शॉर्टकट है लोन। लेफ्ट में ऑक्सीडेशन होगी, एनोड पर नेगेटिव चार्ज होगा। आपको ज़्यादा अच्छा ये कब समझ में आने वाला है, जस्ट अ सेकंड। अब यहाँ पर आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। ये हमारे पास इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का एग्जाम्पल है। स्पेसिफिकली इस सेल को, ये हमारे पास जिंक कॉपर का सेल है, इसको हम लोग बोलते हैं गैल्वेनिक सेल, वोल्टेइक सेल। यहाँ पर आप याद रखिए लोन, लेफ्ट में ऑक्सीडेशन होगी, एनोड पर नेगेटिव चार्ज होगा। ये जो लेफ्ट साइड है इस पर हमेशा ऑक्सीडेशन होगी, इस पर क्या होगी भैया, रिडक्शन होगी। जिस पर ऑक्सीडेशन होगी उस रोड को क्या बोलेंगे, एनोड, और एनोड पर चार्ज कौन सा होगा, नेगेटिव। ये कैथोड होगी, कैथोड पर रिडक्शन होगी और उस पर चार्ज कौन सा होगा, पॉजिटिव होगा, है ना। एक मेटल ली है जिंक, जिंक को जिंक के सॉल्यूशन में जिंक सल्फेट में डाल दिया, कॉपर को कॉपर के सॉल्यूशन में कॉपर सल्फेट में डाल दिया, और उनको कनेक्ट करने के लिए सॉल्ट ब्रिज ले लिया, नमक का पुल बना दिया। और उस नमक के पुल में आप के सी एल ले सकते हो या फिर के एन ओ थ्री ले सकते हो या फिर के टू एस ओ फोर ले सकते हो एज इलेक्ट्रोलाइट। ये इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, रिएक्शन नहीं करते, फास्ट इलेक्ट्रोलाइट है, बहुत स्पीडली आयंस में टूटते हैं, हैविंग सेम मोबिलिटी, इनकी मूव करने की जो स्पीड होती है वो भी सेम होती है, एक ही स्पीड से भागते हैं, मतलब जिस स्पीड से के भागेगा, के पॉजिटिव भागेगा, उसी स्पीड से सी एल नेगेटिव भी भागेगा, है ना। इधर क्या होगा, ऑक्सीडेशन, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इधर क्या होगा, reduction, gain of electron, electron की मूवमेंट हो रही है तो करंट बन जाएगा। अगर आपको कोई बोले सेल नोटेशन कैसे होता है, देखिए एम से एम एन पॉजिटिव है, ये हमने दिखा रखा है कि इधर ऑक्सीडेशन हो रही है, ये सॉल्ट ब्रिज है, एम एन पॉजिटिव से एम है तो ये रिडक्शन हो रही है। आप किस तरह से दिखा सकते हो बेटा जी, आप इस तरफ लिख दोगे ऑक्सीडेशन, यहाँ पर सॉल्ट ब्रिज, और ये क्या हो जाएगा रिडक्शन। ये हमारी सेल नोटेशन होती है। अगर आपको कभी standard electrode potential of cell निकालना हो, या फिर ईएमएफ बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रॉन के मोशन से जो फोर्स राइज होती है वो क्या होगी, E naught reduction minus E naught oxidation. जिस पर रिडक्शन हो रही है उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल माइनस जिस पर ऑक्सीडेशन हो रही है उसका रिडक्शन पोटेंशियल, या फिर E naught right minus E naught left, right वाले में से लेफ्ट वाले को माइनस कर दो तो आपका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ जाएगा। आगे मूव करते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किसे कहते हैं? Tendency of an electrode to either lose or gain electron when it is placed in its own solution. कोई भी मेटल लो, आप उसको उसके सॉल्यूशन में डाल दो, जैसे जिंक को जिंक के सॉल्यूशन में डाल दिया, जिंक सल्फेट में डाला था, फिर वो इलेक्ट्रॉन ले रही है या दे रही है तो वही उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। अगर कोई इलेक्ट्रॉन देता है तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेता है तो रिडक्शन पोटेंशियल है। और अगर ये लेने और देने की क्षमता, इलेक्ट्रॉन को लूज करने की, गेन करने की टेंडेंसी आप निकालते हो under standard condition. Standard condition मतलब टेम्परेचर 298 है, प्रेशर 1 एटमॉस्फेरिक है, कंसंट्रेशन 1 मोलर है, अगर ये सारी कंडीशन रखते हो तब जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, तब जो इलेक्ट्रॉन लूज करने की या गेन करने की टेंडेंसी होती है बेटा, उसको हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलते हैं। अब किसी भी मेटल का अकेले की नहीं पता चलता कि इलेक्ट्रॉन लेने वाली है या देने वाली है, इसकी खुद की कैपेसिटी कितनी है, तो उसके लिए हमें एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड बनानी पड़ती है और उस रेफरेंस इलेक्ट्रोड को हम लोग बोलते हैं शी. शी की फुल फॉर्म होती है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, या फिर एन एच ई के नाम से भी ये फेमस होता है, नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। अब क्या होता है normal hydrogen electrode? It is the reference electrode chosen to calculate standard electrode potential of other electrode. एक डिवाइस है, है ना, दिखाई दे रहा होगा, मैं थोड़ा सा इसको जूम इन कर देता हूँ यार, सो that, वैसे तो मेरी बात समझ में नहीं आती, I know that, क्योंकि मेरे घर पे भी किसी को नहीं आती है, फिर भी थोड़ा समझते हैं। जैसे कि हमारे पास एक कंटेनर है, इस सेटअप को समझो, उस कंटेनर में आपने 1 मोलर एच सी एल सॉल्यूशन लिया है, दो ग्लास की ट्यूब है, ये आउटर ग्लास ट्यूब है, सॉरी ये इनर ग्लास ट्यूब है और ये आउटर ग्लास ट्यूब है। इस पर ये पतली सी वायर है और नीचे एक प्लेटिनम का फॉइल है, ठीक है, जिसके ऊपर रिएक्शन होंगी सारी की सारी, ठीक है। यहाँ पर आपने हाइड्रोजन गैस को बबल कराया है एट 298 केल्विन टेम्परेचर, 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, कंडीशन स्टैंडर्ड रखी गई। देखो कंसंट्रेशन 1 मोलर है, टेम्परेचर 298 है, ये 1 एटमॉस्फेरिक है, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरा डिवाइस बन गया। अब इस डिवाइस के साथ आप किसी को भी लगाओगे, आप जिंक को लगाओगे जिंक सल्फेट में डाल के, कॉपर को लगाओगे कॉपर सल्फेट में डाल के, ऐसी अलग अलग मेटल लोगे उनके सॉल्यूशन के अंदर, फिर आप देखोगे वोल्ट मीटर में क्या वैल्यू चेंज हो रही है, है ना, माइनस वैल्यू हो सकती है, प्लस वैल्यू हो सकती है, फिर उन वैल्यूज को लिखा गया। अच्छा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की एक और डेफिनेशन हो सकती है, it is the potential difference, it is the potential difference measured between the electrode and its electrolytic solution. एक इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन के साथ कनेक्ट करोगे और उनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस राइज होगा उसको भी आप लोग पोटेंशियल डिफरेंस कह सकते हो। और किसी भी अकेली मेटल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं किया जा सकता, इसके लिए हमने एक डिवाइस बनाया जिसका नाम है शी, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। इसकी खुद की जो पोटेंशियल होता है 0.00 वोल्ट होता है, इसकी खुद की इलेक्ट्रॉन लूज करने की या गेन करने की कोई टेंडेंसी नहीं होती है। रेफरेंस है ना, तो 0.00। अगली बात पे आ जाओ, अगर ये एनोड का काम कर रहा है, एनोड का काम कर रहा है इट मींस ऑक्सीडेशन होगी, तो क्या होगा, हाइड्रोजन गैस दो इलेक्ट्रॉन देके टू एच पॉजिटिव बन जाएगा। अगर ये कैथोड का काम कर रहा है यानी कि इस पर रिडक्शन होगी, टू एच पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन लेके क्या बन जाएगा, एच टू। अच्छा, पिछले वाले में ना एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, देखिए हमारा ना सेल को कुछ पोटेंशियल आएगा, जैसे ई नोट सेल आ गया, ई नॉट सेल कभी हमारा ज़्यादा आ गया एक्सटर्नल पोटेंशियल से, बाहर से कोई पोटेंशियल अगर हम अप्लाई करते हैं तो हमारा cell behave normally, cell behave normally. देखो बेटा, अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट कुछ इस तरह से होती है, जिंक से कॉपर की तरफ इलेक्ट्रॉन जाते हैं, जिंक पे ऑक्सीडेशन है, कॉपर पर रिडक्शन है, और इसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट जाता है, ठीक है। अगर कभी ई नॉट सेल, हमारे सेल का पोटेंशियल और एक्सटर्नल पोटेंशियल कभी इक्वल हो गया तो हमारा सेल काम करना बंद कर देगा, क्योंकि दोनों तरफ से बराबर पावर आ रही है, है ना, दोनों तरफ से पावर बराबर है तो सेल ने काम करना बंद कर देना, सेल स्टॉप वर्किंग। अगर कभी ऐसा हो जाए कि हमारे सेल के पोटेंशियल से ज़्यादा हो जाए एक्सटर्नल पोटेंशियल, यानी कि बाहर से ज़्यादा पावर लग रही है, तो बाहर वाला जीत जाएगा, उल्टा हो जाएगा। मतलब जो इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ जा रहे हैं वो कॉपर से जिंक की तरफ जाएंगे, जो करंट कॉपर से जिंक की तरफ जा रहा है वो जिंक से कॉपर, उल्टा हो जाएगा। मतलब जो हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है बिहेव लाइक इलेक्ट्रोलिटिक सेल, वो किसकी तरह बिहेव करने लगेगा, एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह बिहेव करने लग जाएगा। Getting my point और नोट, आई होप आप मेरी बात समझ रहे हो, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आ जाती है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। डेफिनेशन कहाँ गई, कहाँ है डेफिनेशन? क्या होती है electrochemical series? Arrangement of various electrodes in the increasing order of their standard reduction potential. ये है हमारे पास। इसको याद करने की ट्रिक मैंने क्या बना रखी है अभी, लिया, किया वाली, किया सेल्टोस जो भी होगी, कार आड़ी, किया की कार आड़ी जमी फनी पंजाबन है, क्यूट अंग्रेजन भारत आई ऑस्ट्रेलिया से फरारी लेकर। जैसे जैसे हम टॉप टू बॉटम जा रहे हैं स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल बढ़ रहा है, आप देख सकते हो minus three point zero five, minus two point nine three, negative value कम होती जा रही है, पॉजिटिव बढ़ती जा रही है। ये इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल है। अगर आप इसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिखना चाहोगे तो ये सारे साइन चेंज हो जाएंगे। हाइड्रोजन है जीरो पॉइंट जीरो जीरो वोल्ट है। अब अगर इसको देखते हो, कभी आपको ऑक्सीडाइजिंग पावर देखनी हो तो उसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होना चाहिए, अगर किसी की रिड्यूसिंग पावर देखनी हो तो उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर ज़्यादा होना चाहिए, उसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा होना चाहिए या स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कम होना चाहिए। इस तरह से रिलेट करना। ऑक्सीडाइजिंग पावर रिडक्शन पोटेंशियल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रिड्यूसिंग पावर रिडक्शन पोटेंशियल के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जब आप डाउन द ग्रुप जाते हो मेटल की रिएक्टिविटी बढ़ती है, मेटल की रिएक्टिविटी घटती है, मेटल की रिएक्टिविटी घटती है, मेटल की रिएक्टिविटी घटती है और नॉन मेटल की रिएक्टिविटी बढ़ती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है वो डिपेंड करता है कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन पे, नेचर ऑफ मेटल पे, प्रेशर पे एंड टेम्परेचर पे, मतलब बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। सिमिलरली इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो है आप चेंज कर सकते हो अगर कुछ कंडीशन को चेंज कर देते हो। इन चेंजेस को समझने के लिए हम लोग किसकी बात करते हैं, नर्न्स्ट इक्वेशन की बात करते हैं। नर्न्स्ट इक्वेशन एक्चुअल में हमें क्या बताती है, कंसंट्रेशन का क्या रिलेशन है with electrode potential of cell. इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो क्या होती है Nernst equation, E cell is equal to E naught cell minus zero point zero five nine one by N. ये zero point zero five nine one का आप जीरो पॉइंट जीरो सिक्स यूज कर सकते हो। Log concentration which undergoes oxidation to the concentration which undergoes reduction. N का मतलब होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस और gain. E cell electrode potential of cell जब कंडीशन स्टैंडर्ड नहीं है। ई नॉट सेल का मतलब होता है standard electrode potential of cell जब कंडीशन स्टैंडर्ड है, वो आप लोग निकाल सकते हो। ई नॉट सेल का फॉर्मूला मैंने आपको बताया भी है, E naught right minus E naught left.
एक छोटा सा क्वेश्चन, जो गैल्वेनिक सेल है, जो जिंक कॉपर सेल है, उसका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना होता है, पता होना चाहिए। अच्छा, अगर आपको कभी गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी है तो इसका फॉर्मूला होता है minus N F E cell. अगर आपको कभी स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी निकालनी है, that is delta G naught निकालना है, तो इसका फॉर्मूला होता है minus N F E naught cell. Difference क्या है, अगर गिब्स फ्री एनर्जी है तो ई सेल का यूज करते हैं, और अगर स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी है तो ई नॉट सेल का यूज करते हैं। अगर आपको कभी लॉग के सी निकालना है, लॉग के सी का मतलब होता है यहाँ पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, के सी का मतलब होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो बेटा जी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, जब इक्विलिब्रियम कंडीशंस होती है ना, E cell is equal to zero हो जाता है, तो हमारी नर्न्स्ट इक्वेशन को ही अगर हम मॉडिफाई करें तो ये क्या बन जाता है, E naught cell zero point zero five nine one by N log K C. ठीक है, इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। आगे हम करते हैं कंडक्टर्स। कंडक्टर्स किसे कहते हैं, दो substance which allow the electric current to pass through it, जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास हो जाने दें। इसी तरह, अ, इंसुलेटर होते हैं जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देते। सेमी कंडक्टर होते हैं जिनमें से आधी इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है, आधी इलेक्ट्रिसिटी रुक जाती है। एग्जांपल बताना एक बार सेमी कंडक्टर के और इंसुलेटर के भी। अच्छा, the power of an electrolyte to conduct electric current is called conductance और कंडक्टिविटी। अच्छा, जो कंडक्टर होते हैं ना दो तरह के होते हैं, एक होता है मेटेलिक कंडक्टर, एक होता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर। मेटेलिक कंडक्टर्स के अंदर जैसे मेटल है, आयरन, एल्यूमिनियम, इनके अंदर जो करंट पास होता है वो होता है due to the flow of electrons. On the other hand electrolytic conductors होते हैं जैसे NaCl, अगर आप NaCl की मोल्टन फॉर्म लो, उसको मेल्ट कर दो या फिर NaCl को पानी में डाल दो तो भी उसमें से करंट पास हो सकता है। उस टाइम उसकी हम आयनिक कंडक्टेंस की बात करते हैं। ठीक है, तो कंडक्टेंस किसे कहते हैं भाई? कंडक्टेंस क्या होता है? Reciprocal of resistance. अब रेजिस्टेंस क्या होता है? Obstruction offer to the flow of electricity, है ना। रेजिस्टेंस को देखा गया कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, लेंथ के, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। और रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है भैया? यूनिट होती है इसकी ओहम। क्या होती है भैया? ओम होती है, है ना। उसके बाद है कंडक्टेंस। कंडक्टेंस क्या होता है? Inverse of resistance, C is equal to one by R. इसका सिंबल जी भी यूज किया जा सकता है। और उल्टा है तो जैसे इसकी यूनिट ओहम है तो इसकी यूनिट होगी ओहम इनवर्स या मोहो, या फिर साइमन वर्ड यूज कर लेते हैं। अच्छा, कंडक्टेंस जो है वो इंक्रीज करती है ऑन डाइल्यूशन। अगर आप कहीं पर पानी डालोगे तो उसकी कंडक्टेंस बढ़ती चली जाएगी। क्यों बढ़ती चली जाएगी भाई? As large number of ions are produced, क्योंकि नंबर ऑफ आयंस बढ़ रहे हैं। Getting my point. On the other hand बात करते हो कंडक्टिविटी की। देखो यहाँ पर ये जो आर है ये रेजिस्टेंस है, ये रो जो है ये रेजिस्टिविटी है, इसको स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोलते हैं हम। तो जो रो है, ठीक है, कंडक्टिविटी जो होता है वो रेसिप्रोकल होता है ऑफ रेजिस्टिविटी का, है ना। तो इसको वन बाय रो लिख सकते हैं, या फिर फॉर्मूला बनाओगे आप लोग one by R L by A. One by R क्या होता है, एक और फॉर्मूला भी बन सकता है यहाँ से, one by R is G conductance and L by A is a constant, इसे सेल कॉन्स्टेंट बोलते हैं, जी स्टार। यूनिट क्या होती है कंडक्टिविटी की? ओहम इनवर्स, मीटर इनवर्स या ओहम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। ये डिक्रीज करता है on dilution as a number of ions per centimetre cube decreases. Conductivity जो होती है गिवन वॉल्यूम में कैलकुलेट की जाती है। तो जब आप डाइल्यूशन बढ़ाओगे तो डाइल्यूशन बढ़ाने से क्या होगा, नंबर ऑफ आयंस जो है स्पेसिफिक वॉल्यूम में कम हो जाएंगे, और जब नंबर ऑफ आयंस कम हो जाएंगे, करंट कैरिंग पार्टिकल्स कम हो जाएंगे, तो इनकी कंडक्टिविटी घट जाती है। ठीक है, कंडक्टेंस पूरे सॉल्यूशन की देखी जाती है। तो जब पानी डालते हैं तो वहां पर क्या हो जाता है भाई, क्या होता जाएगा, नंबर ऑफ आयंस बढ़ते चले जाएंगे, तो आगे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट हमारे पास कंडक्टिविटी हो चुका, सेल कांस्टेंट मैंने अभी आपको बताई दिया, G star L by A, unit इसकी होती है सेंटीमीटर इनवर्स या फिर मीटर इनवर्स। एक होती है molar conductivity, conductance of all the ions produced by one mole of electrolyte, है ना। एक मोल इलेक्ट्रोलाइट में जितने आयंस होते हैं उनकी जो कंडक्टेंस होती है, कप्पा इंटू वी या kappa into thousand by M. तो इसको अगर देखा गया तो ये मोलैरिटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है मोलर कंडक्टिविटी, है ना। अच्छा, एम को अगर मैं करूंगा तो ये एन बाई वी वी ऊपर चला जाएगा। तो अगर आप डाइल्यूशन बढ़ाओगे वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ने से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती है। ये बहुत बार पूछा गया है कि डाइल्यूशन का क्या फर्क पड़ता है। Increase with dilution due to large increase in, क्या इंक्रीज हो रहा है भाई, लार्ज इंक्रीज इन वॉल्यूम। आगे मूव करते हैं, एक होता है लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। जब आप देखिए मोलर कंडक्टिविटी जो है इंक्रीज करती है डाइल्यूशन, जब आप डाइल्यूट कराते जाओ करवाते जाओ इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर दोगे तो कंसंट्रेशन जो है वो जीरो हो जाएगी। उस टाइम जो कंडक्टिविटी होती है उसे हम लोग बोलते हैं limiting molar conductivity, when concentration of electrolyte approaches zero. इसके बाद अच्छा, अगर आप ग्राफ की हेल्प से समझना चाहो मोलर कंडक्टिविटी में और कंसंट्रेशन में क्या रिलेशन है, मैंने अभी आपको बताया है molar conductivity is inversely proportional to concentration. ये ग्राफ करते हैं हम कंसंट्रेशन का रूट, और किस इक्वेशन के अकॉर्डिंग करते हैं, Debye Huckel Onsager equation. ये है डेल्टा एम, ये है limiting molar conductivity minus A root C. तो देखिए बेटा, जैसे जैसे हम कंसंट्रेशन को घटा रहे हैं तो मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती जा रही है, है ना। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए थोड़ी बढ़ती है और वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ती है, और एक टाइम तो पैरेलल टू वाई एक्सिस हो जाती है, है ना। इसको ऐसे टच किया जा सकता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को, वीक इलेक्ट्रोलाइट तो बिल्कुल ऐसे पैरेलली चलने लग जाता है। अच्छा, एक हमारे पास आया कोलरस लॉ। कोलरस लॉ ने क्या बोला कि अगर किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है तो वो होती है किसके, sum of limiting molar conductivity of cation and limiting molar conductivity of anion. Degree of dissociation का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं molar conductivity by limiting molar conductivity. Dissociation constant क्या होता है, C alpha square by one minus alpha, where alpha is degree of dissociation and C means होता है बेटा जी कंसंट्रेशन। आगे मूव करते हैं फैराडे। फैराडे ने दो लॉ दिए कि यार इलेक्ट्रोलिसिस से रिलेटेड इनके लॉ थे। पहले लॉ में क्या बोला, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपॉजिटेड और liberated at electrode is proportional to the amount of charge pass. जितना चार्ज पास कराओगे उतना ज़्यादा सब्सटेंस डिपॉजिट होता जाएगा। W is proportional to Q या W is equal to Z, where Z is electrochemical equivalent, I into I is current, T is time, ये सेकंड में लेना होता है। इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट निकालना है तो molar mass by N into F. Second law क्या बोलता है कि अगर आप एक से ज़्यादा सॉल्यूशन ले लोगे और उनको सीरीज में कनेक्ट करोगे और जब आप उनमें से बराबर इलेक्ट्रिसिटी पास कराओगे तो कितना सब्सटेंस डिपॉजिट होगा, उनके equivalent weight. Weight of A deposited is equal to equivalent weight of A, weight of B deposited is equal to equivalent weight of B. अच्छा, ड्राई सेल, अच्छा तीन तरह के सेल होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। प्राइमरी क्या होते हैं, जिनको सिर्फ एक बार यूज किया जा सकता है, जिनमें रिडॉक्स रिएक्शन एक बार होगी फिर वो डेड हो जाएंगे। सेकेंडरी क्या होते हैं, जो रिचार्जेबल है, लंबे टाइम तक यूज किया जा सकता है, जैसे lead storage battery. Tertiary cell का ज़्यादा भाई बढ़िया वर्ड है फ्यूल सेल, जिसमें से बिजली बनाई जाएगी by the combustion of fuel. Dry cell पे आ जाओ, जैसे जिंक है, जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन दिए, जेड एन टू पॉजिटिव बन गया। फिर कैथोड पे यहाँ पर अमोनियम क्लोराइड होता है, एम एन ओ टू होता है, ये दो इलेक्ट्रॉन का गेन कर लेगा, क्लियर है। हाइड्रोजन ऑक्सीजन फ्यूल सेल की अगर बात करें, एनोड पर होता है हाइड्रोजन, इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है, तो फोर एच पॉजिटिव बनेगा और फोर एच पॉजिटिव सॉल्यूशन में से फोर ओ एच नेगेटिव लेगा, मतलब फोर ओ एच नेगेटिव जो है इधर इलेक्ट्रोलाइट है, इसके साथ जुड़ के फोर एच टू बन जाएगा। कैथोड पे अगर मैं बात करता हूँ तो ओ टू है, इधर से चार एच टू में से दो एच टू का यूज़ किया जाएगा, है ना। दो एच टू का यूज़ क्यों किया जाएगा भाई, अ, क्योंकि दो से हम दो पानी बनाने काम आ जाएगा और दो से बिजली बना लेंगे, और ये चार इलेक्ट्रॉन ले लिए जाएंगे। जोड़ के लिखो फोर ओ एच नेगेटिव हो जाएगा। लेड स्टोरेज बैटरी जो कि रिचार्जेबल होती है, इसमें एनोड को अगर हम देखते हैं, पीबी है, पीबी ने दो इलेक्ट्रॉन दिए, पीबी टू पॉजिटिव बना, एसओ फोर टू नेगेटिव के साथ जुड़ के PB SO four. At cathode, cathode पर कौन होता है, पीबीओ टू होता है। इसके अलावा दो इलेक्ट्रॉन भी लिए जाएंगे और जो भी सॉल्यूशन के अंदर है four H positive, S O four two negative, तो यहाँ पर P B S O four two H two हो जाएगा। इसको जोड़ के लिख देंगे, ओवरऑल सेल रिएक्शन आ जाएगी। और जब हम इसको रिवर्स कर देंगे तो हमारे पास वो आ जाएगा रिचार्जिंग वाली रिएक्शन। क्लियर है। एक होता है कोरोजन, मेटल धीरे धीरे खत्म होते जाती हैं और कोरोजन वर्ड स्पेसिफिकली आयरन के लिए यूज होता है। एनोड पर क्या होता है, आयरन है, इलेक्ट्रॉन देता है, फिर टू पॉजिटिव बनता है। कैथोड पर क्या होता है, कैथोड मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने का काम करता है, हमारा एयर, मॉइस्चर, ये सब इलेक्ट्रॉन लेने का काम करते हैं, ठीक है। और ओवरऑल रिएक्शन आप ऐसे लिख सकते हो। और अगर आपसे कोई पूछे फॉर्मूला ऑफ रस्ट क्या होता है, F E two O three X S two, इस तरह से। तो ये है बेटा जी सारे का सारा electrochemistry.